जय हिंद, नमस्कार। तो आप सबके क्षेत्रमिति का तकलीफ दूर करने के लिए लेक्चर नंबर पंद्रह आ गया है। और जैसा कि पिछले वीडियो में आप लोग देख चुके हैं कि हम लोग क्षेत्रमिति में चतुर्भुज चालू कर चुके हैं ना, और पिछले लेक्चर में आयत का कॉन्सेप्ट हुआ है। तो इस लेक्चर में जो लेक्चर नंबर टू है आपके चतुर्भुज का, पीछे तेरह लेक्चर हम लोग ट्रायंगल पे कर चुके हैं, त्रिभुज पे। तो ये चतुर्भुज का जो लेक्चर नंबर टू है, इसमें हम लोग आयत से रिलेटेड अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनाएंगे। देखो है बहुत आसान और आसान लगना भी चाहिए, लेकिन हम लोग को एग्ज़ाम में किस तरीके का अप्रोच लेना है इस बात को हमेशा ध्यान में रखते हुए चलें कि क्वेश्चन आसानी से बहुत इजी तरीके से सॉल्व हो जाए, बहुत कम से कम समय में सॉल्व हो जाए। ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हम लोग शुरू करते हैं और पूरा विश्वास है मेरा कि बहुत पसंद आएगा आप लोग को जिस तरीके से हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं इसको। ठीक है, देखो एक आयत की एक भुजा की लंबाई और विकर्ण, ठीक है, सात सेंटीमीटर और पच्चीस सेंटीमीटर है, तो क्षेत्रफल पूछा जा रहा है। देखो भाई बहुत आसान सा क्वेश्चन है, लेकिन इस आसान क्वेश्चन को हम लोग और आसान तरीके से कर सकते हैं। जैसे मान लो ये कोई आयत है, ठीक है, और इसमें हम लोग को दिया हुआ है एक भुजा की लंबाई और विकर्ण, तो इसका विकर्ण हम लोग खींच लें। ठीक है, एग्जाम में देखो जब क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं उस समय आपको ये बनाने का भी जरूरत नहीं है, ये पिक्चर दिमाग में बनना चाहिए। ठीक है, तो इसमें दिया हुआ क्या क्या है, एक भुजा की लंबाई सात है और विकर्ण है पच्चीस। बहुत आसान सा बात है। तो ये एक समकोण त्रिभुज होता है, ये आप लोग को पता है, क्योंकि यहाँ नब्बे डिग्री होता है। अब देखो जब ये सात और पच्चीस पता है तो समकोण त्रिभुज में पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगता है। ये आप लोग को पाइथागोरियन ट्रिपलेट के वीडियो में कई बार बताया जा चुका है, है ना। तो यहाँ पर ये वाला भुजा जरूर चौबीस होना चाहिए, सात चौबीस पच्चीस का पाइथागोरियन ट्रिपलेट होता है। अब जब लंबाई और चौड़ाई चौबीस और सात मिल गया तो चौबीस सते एक सौ अड़सठ, ऑप्शन नंबर तीन इसका आंसर होगा। अब किसी को इसमें भी दिक्कत हो सकता है कि सर चौबीस सते एक सौ अड़सठ तो पता ही नहीं है, हम तो सुना ही नहीं कि आप कब से कह रहे हैं कि पच्चीस तक का पहाड़ा याद होना चाहिए। तब फिर आप क्या कर सकते हैं कि भाई सात चौका अट्ठाईस, ठीक है, पीछे आठ नजर आना चाहिए, तो या तो दो होगा या तो तीन होगा, और पच्चीस सते एक सौ पचहत्तर होता है, उससे कम ही होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर तीन होगा, ऐसे भी आप पकड़ सकते हैं। ठीक है, पच्चीस सते एक सौ पचहत्तर तो किसी को भी पता है, उससे सात कम होगा। तो आया बात समझ में किस तरीके से सॉल्व करना है, कोई फॉर्मूला लगाने का जरूरत नहीं है, कोई एक्स वाई जेड मानने का जरूरत नहीं है। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। क्या कहा जा रहा है कि एक आयत का परिमाप और चौड़ाई, ठीक है, पिछले में विकर्ण दिया हुआ था, इसमें दिया हुआ है परिमाप। ठीक है, तो परिमाप देखो, एक आयत, ये आयत हो गया, इसका परिमाप दिया हुआ है छियालीस और चौड़ाई दिया हुआ है आठ। ठीक है, तो देखो यहाँ पर चौड़ाई है आठ, और परिमाप है छियालीस, मतलब सबका जोड़ है छियालीस। तो विकर्ण की लंबाई पूछी जा रही है। और देखो विकर्ण का लंबाई अगर इतना सीधा साधा है, इसका मतलब जरूर जरूर इस आयत में पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगना ही चाहिए। आप आंख मूंद के इस बात की गारंटी ले सकते हैं, ठीक है, कि अगर विकर्ण का मान इतना साफ सुथरा है, बिना रूट वाला है, तो इसमें पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगेगा। और पाइथागोरियन ट्रिपलेट पता है क्या होता है भाई, जब एक भुजा आठ दिखे तो दूसरा पंद्रह हो सकता है और विकर्ण जो है वो सत्रह हो सकता है, ठीक है, क्या हो सकता है, सत्रह। अब आप बोलेंगे कि सर विकर्ण सत्रह हो गया और आंसर भी सत्रह दिख रहा है, लेकिन हम कैसे मान लें कि सत्रह होगा ही होगा? तो भाई देखो ये आठ है तो इधर भी आठ है, और ये पंद्रह है तो इधर भी पंद्रह है, तो पंद्रह पंद्रह तीस और सोलह छियालीस, ये जो परिमाप है वो छियालीस पूरा बैठ रहा है। तो अगर परिमाप भी मैच हो गया तो फिर विकर्ण का जो आंसर आ रहा है सत्रह, वही मैच होना चाहिए, ऑप्शन नंबर एक। तो आया बात समझ में कैसे इसको सॉल्व करना है, कुछ भी मानने की जरूरत यहाँ भी नहीं है। अब देखो एक आयत का परिमाप दिया हुआ है बावन और चौड़ाई है बारह, तो इसका क्षेत्रफल पूछा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे विकर्ण की बात है नहीं। देखो जब आपको विकर्ण साफ सुथरा दिखता है तो वहां पर तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगेगा ही, और अगर विकर्ण का चर्चा नहीं भी है तो भी पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगेगा, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर बार लगे। हो सकता है कि उसमें डाटा कुछ ऐसा दिया हुआ हो जो कि अब जैसे देखो मान लो ये पिछला क्वेश्चन पे ही एक बार आते हैं, समझते चलो, समझोगे तो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो गलती नहीं होगी। अब जैसे मान लो कि ये जो चतुर्भुज है, ठीक है, ये जो आयत हम लोग यहाँ पर खींच चुके हैं, सॉरी एक मिनट, आयत खींच लिया जाए। ये जो आयत हम लोग यहाँ पर खींच चुके हैं, आठ पंद्रह सत्रह वाला इसमें बात हो रहा था। अगर विकर्ण की चर्चा नहीं होती तो हो सकता है ये वाला भुजा आठ था और ये वाला भुजा चौदह हो जाता, तो परिमाप इसका कुछ भी आ सकता है, बढ़िया सा नहीं आ सकता। इधर चौदह तो इधर चौदह, चौदह चौदह अट्ठाईस और आठ आठ सोलह, इन दोनों का जोड़ जो है वो परिमाप हो जाना चाहिए। आठ से चौदह और दो एक तीन एक चार, चौवालीस का परिमाप आएगा, ठीक है। छियालीस का परिमाप नहीं आएगा यहाँ पे, लेकिन चूंकि छियालीस का परिमाप दिया है इसलिए यहाँ पर विकर्ण सत्रह है। तो आया बात समझ में? तो परिमाप इंडिपेंडेंट है, उसमें आपको डायमेंशन कुछ भी मिल सकता है, जरूरी नहीं है कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट वाला ही हो, लेकिन हो भी सकता है। इस बात को हम लोग फर्स्ट प्रायोरिटी पर लेकर चलेंगे। तो देखो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि आयत का परिमाप बावन है और चौड़ाई है बारह, तो ये है ये है नहीं, ये है, ये है एक आयत, ठीक है। इसका परिमाप है बावन और चौड़ाई है बारह, तो चौड़ाई इसका बारह खींच लो, ये मान लो ये बारह है, ठीक है। और इसका क्षेत्रफल पूछा जा रहा है, तो भाई देखो एक तो तरीका ये है कि इधर बारह है तो इधर बारह है। अब बारह बारह चौबीस हो गया, तो बावन में से अगर चौबीस घटाओगे तो कितना आएगा भाई, अट्ठाईस, है ना, अट्ठाईस होगा। मतलब दोनों लंबाइयों का जोड़ अगर अट्ठाईस है तो ये जरूर चौदह चौदह होना चाहिए, ठीक है। बारह चौदह बारह चौदह इस तरीके से बन गया। अब क्षेत्रफल पूछा जा रहा है तो बारह गुना चौदह, ठीक है, और चार दुना आठ होता है, बारह गुना चौदह और चार दुना क्या होता है, चार दुना आठ, अंतिम अंक आठ दिखना चाहिए, ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। अगर मान लो कि दो दो ऑप्शन में पीछे आठ रहता तब फिर आप लोग को गुना करने का ट्रिक लगाना पड़ता या फिर गुना करके ही देखना पड़ता। वैसे देखो बारह गुना चौदह अगर आपको करना है, ठीक है, या फिर कोई दो डिजिट वाली संख्याओं का आपको गुना करना है, तो जरूरी नहीं है कि बच्चों की तरह एक एक अंक करके करें, सीधे चौदह का पहाड़ा आता है तो कर दो, चौदह दुना अट्ठाईस का आठ बाकी दो, चौदह एकम चौदह और दो सोलह, ठीक है, एक सौ अड़सठ, एक लाइन में गुना हो जाएगा। आया बात समझ में? अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, एक आयत का क्षेत्रफल वर्ग सेंटीमीटर में क्या होगा यदि विकर्ण की लंबाई इक्यावन है, भुजा चौबीस। अब देखो फिर यहाँ विकर्ण साफ सुथरा दिया हुआ बढ़िया सा, तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट इसमें आना ही चाहिए जैसा हमको लगता है, ठीक है। देखते हैं हम लोग क्या होने वाला है। चलो एक आयत हम लोग खींच लेते हैं और इसमें एक भुजा दिया हुआ है कितना, चौबीस, ठीक है, एक भुजा दिया हुआ है चौबीस और विकर्ण का लंबाई कितना दिया हुआ है, इक्यावन, तो एक विकर्ण खींच लो यहाँ पर। ये क्या हो रहा है, रुको, विकर्ण के लिए हम लोग को लाइन सेलेक्ट करना पड़ेगा और ये हो गया भाई विकर्ण, ठीक है, ये विकर्ण, और विकर्ण का लंबाई आपको दिया हुआ है इक्यावन, ठीक है, इक्यावन। अब देखो चौबीस और इक्यावन अगर पता है पाइथागोरियन ट्रिपलेट में, तो हम लोग देखते हैं कि अगर तीन से काटे तो आठ तिया चौबीस और तीन से काटे तो सत्रह तिया इक्यावन, तो आठ और सत्रह अगर नजर आ गया तो बीच वाला अंक जरूर पंद्रह होना चाहिए, आठ पंद्रह सत्रह, है ना। तो भाई जब ये आठ तिया चौबीस है, ये सत्रह तिया इक्यावन है, तो बीच वाला जो संख्या है वो पंद्रह तिया पैंतालीस होना चाहिए, है ना, पंद्रह तिया पैंतालीस होना चाहिए। यहाँ पर दूसरा वाला भुजा जो है ये जरूर कितना मिलेगा, पैंतालीस।
ठीक है, एक भुजा 24 और एक भुजा 45, तब ये आएगा कर्ण जो है इक्यावन, ठीक है, आठ तिया चौबीस, सत्रह तिया इक्यावन और पंद्रह तिया पैंतालीस। अब देखो 45 को 24 से गुना करना है, ठीक है, 45 गुना 24। अब देखो 25 तक का पहाड़ा जिसको नहीं याद हो उसके लिए तो प्रॉब्लम है, लेकिन हम लोग को 24 का पहाड़ा आता है तो करेंगे चौबीस पचे एक सौ बीस, जीरो, बाकी बचा बारह, और चौबीस चौका छियानवे, और छियानवे और बारह कितना होता है एक सौ आठ। आंसर क्या आ गया दस सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर तीन। तो आए बात समझ में किस तरीके से सॉल्व करना है इसको। देखो पाइथागोरियन ट्रिपलेट के वीडियो में वैसे तो सब कुछ डिटेल में बताया जा चुका है, लेकिन एक बार फिर से आप लोग के लिए बता देते हैं कौन कौन सा पाइथागोरियन ट्रिपलेट आता है जो कि आपको इस्तेमाल करना है। तीन चार पाँच, ठीक है, नोट कर लेना, तीन चार पाँच, पाँच बारह तेरह, क्योंकि देखो अभी तक जो क्वेश्चन लिया गया है वो आठ पंद्रह सत्रह पे है, सात चौबीस पच्चीस पे है, लेकिन जरूरी नहीं है कि बस यही आएगा, क्वेश्चन तो और भी आ सकते हैं, ठीक है। तो पाँच बारह तेरह, तीन पाँच सात, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह, नौ चालीस इकतालीस, और भी एक था बीस इक्कीस उनतीस, ठीक है। ये छः अगर आपको याद हों, ठीक है, तो एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं जिसमें कि पाइथागोरियन ट्रिपलेट लगता है। और दूसरी बात यह भी कि केवल यही नहीं, इसके दुगने, तीन गुने, चार गुने, आधे, एक तिहाई जो भी है वो भी पाइथागोरियन ट्रिपलेट पे फिट होते हैं। जैसे देखो ये आठ पंद्रह सत्रह का ये तीन गुना वाला था, चौबीस पैंतालीस इक्यावन, ये भी पाइथागोरियन ट्रिपलेट है, ठीक है। तो आगे बात समझ में। अब देखो ये एक क्वेश्चन थोड़ा सा अलग टाइप का लिया गया है, अच्छा लगा मेरे को इसलिए सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। दिमाग लगाइए, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। क्या कहा जा रहा है कि दी गई आकृति में पीबी एबी की एक तिहाई है, मतलब ये जो पीबी है ना, ये एबी की एक तिहाई है, मतलब अगर ये एक हिस्सा है तो ये दो हिस्सा होगा, ठीक है, ये होगा टू एक्स। पीबी जो है वो पूरे एबी का एक तिहाई, मतलब एबी तीन एक्स रहा होगा। इसी तरीके से ये बी क्यू जो है, अगर ये वाई रहा होगा तो ये सी क्यू टू वाई रहा होगा, ठीक है। बी क्यू बी सी की एक तिहाई है, क्योंकि बी सी पूरा कितना रहा होगा भाई, ये थ्री वाई रहा होगा। उसी तरीके से ए बी जो है वो थ्री एक्स रहा होगा। ये बस आप लोग को समझाने के लिए कहा जा, किया जा रहा है कॉन्सेप्ट क्या है। तो इसमें कहा जा रहा है कि ये बीच वाला जो एरिया है ना, ये पूरा जो एरिया है, ये जो एरिया है ये बीस वर्ग सेंटीमीटर है, ये बीस वाला जो एरिया है ये बीस वर्ग सेंटीमीटर है। तो पूरे के पूरे जो ए बी सी डी है उसका एरिया पूछा जा रहा है। तो देखो एक बात जान लो, ठीक है, कि अगर एक ही आधार पर दो त्रिभुज बनाए जाते हैं, ठीक है, जैसे एक त्रिभुज आप बना के देख सकते हैं, अगर मान लो कि कोई एक त्रिभुज है, ठीक है, कॉन्सेप्ट पहले समझो उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। ये एक ही आधार पर ये दो त्रिभुज है, ठीक है, ध्यान से समझना, पहले कॉन्सेप्ट समझ लो, क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। और कॉन्सेप्ट अगर पता होगा तो क्वेश्चन चुटकी बजाते के साथ सॉल्व हो जाएगा। ए बी सी इधर हो गया डी, एक ही आधार पर दो त्रिभुज है। अब यहाँ पर हम लोग ये देख सकते हैं कि दोनों त्रिभुज जो हैं, दोनों की ऊंचाई, दोनों की ऊंचाई जो है वो बराबर होगी, एक ही ऊंचाई होगी दोनों की, ठीक है। ये है ऊंचाई ए बी सी डी, यहाँ नाम दे लो पी परपेंडिकुलर, ये हाइट है, ठीक है। ये हाइट जो है ए बी डी ट्रायंगल के लिए भी है, ए डी सी ट्रायंगल के लिए भी है और ए बी सी ट्रायंगल के लिए भी है, ठीक है, दोनों के लिए है, तीनों के लिए है। तो फिर हम लोग ये कह सकते हैं कि अगर कोई ट्रायंगल ए बी डी का एरिया बटा ट्रायंगल ए डी सी का एरिया करना चाहे, area of triangle A B D बटा एरिया ऑफ ट्रायंगल ए डी सी करना चाहे तो क्या करना होगा, एक बटा दो आधार बी डी गुना ऊंचाई ए पी, है ना, और क्या एक बटा दो आधार बी डी, बी डी नहीं डी सी और गुना ऊंचाई ए पी। तो यहाँ देख रहे हैं ऊंचाई ए पी तो कॉमन है, कट गया, हाफ भी कट गया। तो दोनों त्रिभुजों का, इस ए बी डी और इस ए डी सी त्रिभुज का जो क्षेत्रफल का अनुपात है वो निकल के आया बी डी बटा डी सी। मतलब कि जो दोनों त्रिभुज हैं उनके आधार के अनुपात के बराबर क्षेत्रफल का अनुपात है। ये त्रिभुज में भी ये कॉन्सेप्ट आप लोग को बताया जा चुका है, ठीक है, लेकिन जो लड़के डायरेक्ट इस वीडियो को देख रहे हैं उनको थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा इससे। अब देखो यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या कि ये जो डी और बी है इसको अगर हम लोग मिला दें, ठीक है, तो देखो एक त्रिभुज तो ये ए पी बी हो रहा है, ठीक है, एक त्रिभुज हो रहा है कौन, बिना बनाए हुए क्वेश्चन सॉल्व होगा। देखो ये एक त्रिभुज ए पी डी हो रहा है, तो ये ए पी डी का जो क्षेत्रफल है ये इस बी पी डी वाले से डबल होगा। मतलब अगर मान लो कि इसका क्षेत्रफल है कुछ ए यूनिट का, तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल जरूर कितना हो जाएगा, टू ए यूनिट। क्यों? क्योंकि आधार जो है इसका पीबी और इसका आधार है ए बी, ये आधार इसका डबल है, ये एक्स का डबल है टू एक्स, तो क्षेत्रफल भी होगा दुगना, क्योंकि क्षेत्रफल का अनुपात जो होता है वो आधार के अनुपात के बराबर होता है। तो चूंकि आधार का अनुपात दो अनुपात एक का है तो क्षेत्रफल का भी अनुपात दो अनुपात एक होना चाहिए। इसको हम लोग थोड़ा सा साफ-साफ तरीके से यहाँ पे लिख लेते हैं, मतलब कि इसका आधार अगर x था और इसका 2x था और इसका क्षेत्रफल a है तो इसका क्षेत्रफल 2a हो जाएगा। उसी तरीके से इस बी क्यू डी का क्षेत्रफल अगर b है तो इसका क्षेत्रफल हो जाएगा 2b। मतलब कि ये जो a प्लस बी है, a प्लस बी, ये पूरा का पूरा जो आपको चतुर्भुज यहाँ दिख रहा है B D B P Q, B P D Q, इसका अगर 20 वर्ग सेंटीमीटर है तो बाकी दोनों हिस्से का जोड़ उसका डबल होगा नहीं। अगर a प्लस बी का मान है 20 तो 2a प्लस टू बी का मान होगा 40। और कंप्लीट अगर देखना हो, पूरा का पूरा रेक्टेंगल ए बी सी डी अगर देखना हो तो इसमें a कितनी बार आया है, two A plus A three A, और b कितनी बार आया है, ये छोटा वाला b और ये वाला टू बी, मतलब थ्री बी है ना, कितना होगा तो two, three A plus three B का मान कितना होगा, तीन कॉमन ले लोगे तो ए प्लस बी, और ए प्लस बी है बीस, तो बीस तिया साठ इसका आंसर हो जाएगा, बीस तिया साठ आंसर हो गया ऑप्शन नंबर चार। तो एग्जाम में बस इतना सा काम करना है अगर आपको कॉन्सेप्ट याद हो तो, अगर ये कॉन्सेप्ट पता हो तो। कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा तब तो फिर उलझ के रह जाएंगे, ठीक है, फिर बहुत कुछ करना पड़ जाएगा। तो इसलिए कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट सीखने पे जोर दीजिए, उससे बढ़िया कॉन्सेप्ट सीखने से बढ़िया कोई ट्रिक नहीं है दुनिया में। कोई कितना भी कह दे ये फॉर्मूला रट लो वो फॉर्मूला रट लो, उससे एक दो सवाल सॉल्व होंगे, कॉन्सेप्ट सही होगा तो फिर सारे सवाल सॉल्व होंगे। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, और अगर पसंद आता है वीडियो तो अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।